राजस्थान के जसलमेर में ऐसे चमतकारी पत्थर पाए जाते हैं, जिनका रहस्य जान वैज्ञानिक भी हैरान रह गए. जी हां, राजस्तान के चमतकारी पत्थर पल्भर में ही दूद को दही बना देते हैं। आपको बता दें, इन पत्थरों के बारे में जब खोज की गई, तो पता चला कि ये सिर्फ राजस्तान के जिसलमेर में ही पाय जाते हैं। पत्थरों की विशेशता जान आप भी दातों तलें उंगली दबा लेंगे, क्योंकि दही बनाने का पूरा एक प्रोसेस होता है, लेकिन इन पत्थरों से बने बर्तनों में आप दूद गर्म करके डालेंगे, तो अपने आप इन में दही जम जाता है, जैसलमेर के हाबूर ग आज भी शोद का विशेश बना हुआ है, बताते चलें कि हाबूर पत्थर में दही जमाने वाले सारे कैमिकल मौजूद हैं, इस पत्थर के बारे में कहा जाता है कि इसमें एमिनो एसिड, फिनायल एलीनिया, रिफटाफैन, टाइरोसिन, जैसे रसायन मौजूद हैं, जो हाबूर पत्थर के बरतन में जमी, दही तवचा के साथ ही, सेहत के लिए भी काफी फाइदे मंद है, जानकारी के मुताबिक इस हाबूर पत्थर को स्वनगिरी भी कहा जाता है, बता दें कि अब आपको हाबूर गाव पूनम नगर के नाम से पहचान में आएगा, वहीं य दुखाना चार घंटे में बदबुदार हो जाता है, इन पत्थरों में रखने से दिन भर बिना फ्रीज के उसका कुछ नहीं बिगड़ता, हालांकि जिलास्तर पर इन पत्थरों की रिसर्च चल रही है, पर्यटकों को लिए आस्था का कैंदर बना, पत्थर आपको बता इस चमतकारी पत्थर को देखने के लिए वह खरीदने के लिए दूर-दूर से लोग पहुँच रहे हैं, इस पत्थर से मूर्ती वह खिलोने भी बनाये जा रहे हैं, जिनने मार्केट में काफी पहचान मिल रही है, ग्रामिनों के मुताबिक यह पत्थर ताज महल सहित कई जगहों पर लगा हुआ है, हाबूरगाव के लोग इसी पत्थर के उपयोग से दूद से दही जमाते हैं, सैका दो सालों से इस चमतकारी पत्थर का प्रयोग करते आ रहे हैं कर दो सालों से जमाते हैं कर दो सालों से जमाते हैं PIZZA POINT कर दो पतलिशस मोमें झाल झाल